तो दोस्तों, आज जनवरी की 10 तारीख है और आज का जो ये वीडियो है ये हाइब्रिड वाली वैरायटी पर है, Hibiscus की हाइब्रिड वैरायटी, जिसको आप Hibiscus या गुड़हल बोलते हैं। आज की इस वीडियो में मैं ख़ास तौर पर जो शेयर करने वाला हूँ, अक्सर आपके साथ भी होता होगा, कुछ एक पौधे आप एक साथ एक ही समय पर ग्रो करते हैं, लेकिन कुछ प्लांट्स की एक जैसी सॉइल देने पर भी जो ग्रोथ है वो स्लो रहती है या बढ़ती नहीं है। कुछ प्लांट्स में फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाती है, लेकिन दूसरे पौधे केवल अपनी पत्तियां ही निकालते रह जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसका रीज़न बताऊंगा। दूसरा, आज आपके साथ उस चीज़ का जो सोल्यूशन है वो भी शेयर करूंगा, किस तरह से उसको सही किया जा सकता है और कैसे आप अपने Hibiscus या गुड़हल के पौधों में ढेरों फूल पा सकते हैं। ये देखिए, ये मेरी एक हाइब्रिड वैरायटी है, जैसे यहाँ पर भी आप नोटिस करेंगे इनमें अच्छी फ्लावरिंग है। अगर मैं बात करूं तो ये भी जो पौधा है मेरा कुछ आ, कह लीजिए कि दो से तीन साल एज का है। यहाँ पर भी आप देखेंगे इसमें अच्छी जो बर्ड्स हैं, जो कलियाँ हैं वो बन रही हैं, सभी ब्रांचेज में आपको कलियाँ दिखाई देंगी। और दूसरा जो प्लांट आपके साथ शेयर करूंगा वो भी जो मेरा प्लांट है वो भी लगभग सेम एज का है, दो से तीन साल एज का है, लेकिन उस पर जो कलियां हैं वो बननी स्टार्ट हुई हैं, लेकिन उसकी जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, उसकी पत्तियां बहुत धीरे धीरे निकल रही हैं। सनलाइट की बात करूं तो एक प्रॉब्लम रहती है सनलाइट से। सनलाइट हालांकि सेम इसको भी मिलती है, सेम उसको भी मिलती है, एक जैसी सनलाइट है, दोनों को लगभग दिन की चार पाँच घंटे की जो डायरेक्ट सनलाइट है वो मिलती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कौन सा ये fertilizer है जिसको आप यूज़ कीजिएगा, आपका जो पौधा है वो दोबारा से ग्रोथ करने लगेगा और अच्छे से ग्रोथ करने लगेगा अगर उसकी ग्रोथ बिल्कुल स्लो है या रुकी हुई ग्रोथ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताता हूँ आपको सारी जानकारी। तो ये देखिए, ये मेरा वो प्लांट है जिसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ये प्लांट और दूसरे जो आपके साथ प्लांट शेयर किए वो दोनों सेम एज की हैं, बस डिफरेंस ये है कि इसकी मैंने कटिंग की थी इस मानसून के बाद, मतलब लगा लीजिए कि अक्टूबर के मौसम में। उसके बाद से इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत स्लो है, धीरे धीरे इसकी ग्रोथ निकल कर आ रही है, बहुत कम ग्रोथ है। हालांकि आपको पत्तियां और जो ऊपर की साइड में ये बर्ड्स हैं ये नई निकलती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि ये सर्दी का जो मौसम रहता है, ख़ासतौर पर मानसून के बाद का मौसम, जितने भी हाइब्रिड वैरायटी के ये गुड़हल रहते हैं, Hibiscus रहते हैं, इनका ग्रोइंग सीज़न रहता है, तो इसकी ग्रोथ स्लो है। सबसे पहला कई बार रीज़न रहता है कि अगर आपका प्लांट जो है वो रूट बाउंड हो तो उसकी जो ग्रोथ है वो स्लो रहती है, लेकिन इस केस में अगर आपको दिखाऊं तो मेरा ये प्लांट बिल्कुल भी रूट बाउंड नहीं है, इसको कुछ समय पहले ही रिपोर्ट किया था। अब चलते हैं तीसरी बात की तरफ। तीसरा क्या रीज़न रह सकता है इस चीज़ का? तीसरा रीज़न रहता है सॉइल का पीएच। अब मेरे पास भी देखिए पीएच मीटर नहीं है, जैसे मैं पीएच को नहीं जान सकता कितना पीएच है, हो सकता है आपके पास भी नहीं हो। तो सॉइल का पीएच अंदाजे से इन जो पौधों का पीएच रहता है वो कह लीजिए छः से साढ़े सात के बीच, इनको थोड़ी सी एसिडिक जो सॉइल है वो पसंद रहती है।
कई बार हम मिट्टी के अंदर ज़्यादा कैल्शियम या ज़्यादा फॉस्फोरस का इस्तेमाल करते हैं, तब भी जो सॉइल का पीएच है वो थोड़ा डिसबैलेंस रहता है, थोड़ा सा अल्कालाइन चला जाता है। उस कंडीशन में जो प्लांट्स की ग्रोथ है वो थोड़ी स्लो रहती है। हो सकता है इसका भी जो सॉइल पीएच है वो थोड़ा सा अपर साइड में हो। मैं ये नहीं कहता कि ये अल्कालाइन सॉइल होगी, लेकिन ये थोड़ा अपर साइड में सात, साढ़े सात के आसपास ही इसका जो पीएच है वो मेंटेन कर रहा होगा, तो थोड़ी सी इसकी जो ग्रोथ है वो स्लो रहेगी। अगर पीएच अल्कालाइन रहेगा, ज़्यादा रहेगा, साढ़े सात से भी ऊपर जाएगा, तो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी जो प्लांट है वो शो करने लगता है। इसकी जो लीव्स हैं वो लाइट ग्रीन कलर में चली जाती हैं। अब सॉइल का पीएच सही करने का, सॉइल को थोड़ा सा एसिडिक बनाने का ये एक बहुत सही घरेलू तरीका रहता है। इसको आप यूज़ कीजिएगा अपने प्लांट्स में तो आपको जो रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छा मिलेगा। इस तरह से देखिए, ये जो आप देख रहे हैं इसको फिटकरी बोलते हैं, एलम बोलते हैं, अक्सर घरों में अवेलेबल रहता है, बहुत सस्ती सी एक आइटम रहती है। तो इसका एक थोड़ा सा इस तरह सा जो कह सकते हैं कि छोटा या बड़ा टुकड़ा, लगभग एक दो ग्राम का जो पीस रहता है, इसको आप मिट्टी की साइड में दबा दीजिए। जैसे जैसे आप मिट्टी में पानी देंगे तो ये अपना जो आ, कह सकता हूँ कि एसिड है या जो पानी है वो धीरे धीरे इसके साथ लगकर एसिडिक जो वाटर है वो मिट्टी में जाने लगेगा, तो इससे जो सॉइल पीएच है वो सही होने लगेगा। और आप नोटिस करेंगे कुछ समय के बाद आपका जो पौधा है वो तेज़ी से ग्रोथ करेगा और ढेरों फूल देगा। तो मेरी मिट्टी इस समय थोड़ी सी गीली है, तो इसके अंदर मैं इस तरह से ये जो टुकड़ा है इसको या तो प्लेस कर दूंगा या रूट से इस तरह से आसपास इसको इस तरह से दबा दूंगा। तो एक छोटा टुकड़ा काफ़ी रहता है इस तरह के 10-12 इंच के गमले के लिए। दूसरा जो इसको सही करने का सिस्टम रहता है वो इस तरह से आप जो ये विनेगर रहता है मार्केट में अवेलेबल रहता है, जिसको सिरका बोलते हैं, तो इस तरह से आप सिरके का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका यूज़ कितना करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिरके का जो इस्तेमाल है वो आधा चम्मच दो लीटर पानी में, मतलब दो एम एल, एक एम एल एक लीटर पानी में आप डिज़ोल्व करके हर पाँच से छः दिन के बाद पौधे में पानी दीजिए। तो कुछ ही दिन में आपका जो सॉइल है वो पीएच उसका सही रहने लगेगा, सॉइल एसिडिक मेंटेन होगी। तो ये एक बहुत आसान तरीका रहता है, घरेलू तरीका रहता है पौधे के सॉइल को पीएच को सही करने का। इसके अलावा आप प्लांट्स की रिपोर्टिंग कर सकते हैं। रिपोर्टिंग के साथ साथ इसके अंदर अच्छी क्वांटिटी में जो खाद है वो ऐड कीजिए। खाद के तौर पर वर्मी कंपोस्ट या काउडंग, ये भी सॉइल का पीएच है जो वो एसिडिक कर देती हैं। और इसी के अंदर अगर आप चाहें तो मिक्स कर सकते हैं। आप मिक्स क्या करना है, इसके अंदर इस खाद में लगभग 100 ग्राम खाद लगा लीजिए। 100 ग्राम खाद के अंदर आप एक छोटा चम्मच चाय की पत्ती और आधा चम्मच कॉफ़ी का पाउडर, तो इस तरह से दोनों चीज़ों को आप मिक्स कर लीजिए। ये एक तो नाइट्रोजन का सोर्स रहेगा, जितनी नाइट्रोजन आपके गमले की मिट्टी में हाई रहती है उतना ही जो पीएच है वो सही रहता है, थोड़ा सा एसिडिक पीएच रहता है। तो इस तरह से ये दोनों चीज़ें मिलाकर आप मिट्टी के अंदर जो है वो अच्छे से मिक्स कर दीजिए, मिट्टी के आसपास गुड़ाई कर दीजिए और मिट्टी के अंदर ये खाद जो है वो मिक्स कर दीजिए। बस ऐसा कुछ करने से पौधे की लीफी ग्रोथ और पत्तियां आप कुछ ही दिन में नोटिस करेंगे बहुत तेज़ी से निकल कर आएंगी। ग्रोथ जो है वो डबल स्पीड पर चलेगी और जैसे जैसे ग्रोथ चलेगी वैसे वैसे पौधे में जो पोटेशियम रहेगा उससे जो फ्लावरिंग है खुद ब खुद ही बूस्ट होने लगेगी।
आप चाहें तो रूटीन में भी इस खाद के साथ साथ थोड़े से ड्राई बनाना पील्स जो केले के छिलके रहते हैं उसको मिलाकर मंथली एक बार गमले की मिट्टी में ऐड करते रहिए, तो आपको इस तरह से जो गुड़हल के पौधे हैं ये बहुत हैवी फ्लावरिंग देंगे, तेज़ी से ग्रोथ करेंगे और आप जो नोटिस करेंगे पहले के मुकाबले आपके पौधे हेल्दी रहने लगेंगे। तो बस दोस्तों ये सिंपल सा मेथड था, घरेलू आपको नुस्खा बताया। अगर आपके पौधे स्लो ग्रोथ करते हैं तो उनकी ग्रोथ के स्लो रहने के रीज़न क्या है, जो तीन चार रीज़न थे और उनके क्या सोल्यूशन है, वो सभी के सभी आपके साथ शेयर किए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही इस प्लांट की मैं अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा जब इसमें हैवी फ्लावरिंग होने लगेगी। तो जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.